नमस्कार दोस्तों, pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। ro aro का exam date और UPPCS 2024 प्री का exam date दोनों पता लग गए हैं। अभी तक ऑफिशियल तो नहीं आया है, लेकिन एक ऑफिशियल लेटर के माध्यम से हमें चीज़ें पता लग गई हैं कि ये एग्ज़ाम जो है किस किस तारीख को होगा। पहले समझते हैं कि क्या है ये। देखिए, जो भी परीक्षा केंद्र बनाए जाते हैं, आप देखते हैं परीक्षा केंद्र बनाए जाते हैं, उस वहाँ से ये लेटर चीज़ लीक हुई है। और उस लेटर, जो लेटर है ये 16 तारीख का लेटर है, 16/11 का है, यानी आज का ही लेटर है ये। और ये जो परीक्षा केंद्र बनाए जाते हैं वहाँ से हमें चीज़ पता लगी है कि जो आरओ का एग्ज़ाम होगा वो 11 फरवरी को होगा। आरओ का एग्ज़ाम 11 फरवरी को होगा, दो पारी में होगा। सुबह के पारी में 9:30 से 11:30 के बीच में जीएस का पेपर होगा और 2:30 से 3 के बीच में हिंदी का पेपर होगा। पता ही आपको कि दो बार पेपर होते हैं इसके, जीएस का 9:30 से 11:30 और 2:30 से 3:30 जो है 11 फरवरी को। कब? 11 फरवरी को ऐसा होगा, ठीक है। तो जो आरओ की तैयारी कर रहे हैं प्लीज़ 11 फरवरी को कर लें, ठीक है, कि 11 फरवरी को ये एग्जाम, पहले 4 फरवरी को मैंने बोला था लेकिन नहीं, ये 11 फरवरी को होगा, एक हफ्ता डिले किया गया है। pcs की बात करते हैं, UPPCS 2024 की हम बात करते हैं, तो इसका जो होगा वो 24 मार्च को होगा। मैंने आपको 17 मार्च कहा था लेकिन इसमें भी एक हफ्ता डिले हुआ है। 24 मार्च को आपका UPPCS प्री होगा, UPPCS pre 2024 होगा, ठीक है। तो आप लोग एग्जाम को ठीक से तैयारी करें। अभी भी आप समझिए कि तीन चार महीने का, चार साढ़े चार महीने का समय बाकी है, इसको ठीक से पढ़ाई कर लें। अभी बहुत कुछ हो सकता है। जिन जो लोग कमज़ोर अभी हैं उन सब के लिए कह रहा हूँ कि एक बार ठीक से कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी कीजिए। और इस बार नंबर ऑफ़ सीट्स बहुत आएंगी, इसमें नंबर ऑफ़ सीट्स लगभग 800 से ऊपर आएंगी, 800 से ऊपर आएंगी, ठीक है। प्लीज़ इसको ठीक से कीजिए। 800 से ऊपर आएंगी तो किसी भी हालत में पिचासी क्वेश्चन, नेट पिचासी क्वेश्चन के आसपास कट ऑफ रहने की संभावना है। तो जितने भी लोग 70 क्वेश्चन के आसपास फंसते हैं, 70-80 के आसपास फंसते हैं, उनके लिए है कि इस बार कट ऑफ जो नीचे आएगी तो आप लोग एग्जाम क्रैक कर सकते हो। तो फिर से बोल देता हूँ आपको कि ro aro ग्यारह फरवरी का होगा इसको, और UPPSC 2024 का जो पेपर होगा वो आपका 24 मार्च 2024 को पेपर होगा। तो इस पर हम डिटेल में चीज़ें और लेकर आएंगे। अभी फिलहाल ये फर्स्ट इन्फॉर्मेशन थी तो मैंने फटाफट दे दी आपको कैसे करना है, क्या करना है, उस पर मैं ऑलरेडी काफ़ी कुछ डिस्कस कर चुका हूँ। और भी भविष्य में हम इस पर वीडियो बनाएंगे, और भी स्ट्रेटजीज और भी क्या किया सकता है वो सब डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए ये खबर आप तक पहुँचाना जरूरी था, तो आप इस खबर को एक बार एनालाइज कर लीजिए और अपनी प्लानिंग बनाइए, तैयारी करते रहिए। Thank you दोस्तों।